तो दोस्तों फाइनली आज वो दिन था जो मतलब फैसला होने वाला था। जैसे कि मैंने आप सबको बताया कि महिला आयोग में मैंने एप्लीकेशन दी है। पे आज का मतलब दिन बताए थे रविवार के दिन। तो फाइनली वहाँ पे हम गए दोपहर को, मैं भी गई थी और जैसे जॉइंट मीटिंग है तो उसके पापा को भी बुलाया गया। उसके बाद में वहाँ पे जो भी उनको मतलब कुछ मंजूरी पूछा, उन्होंने क्या चाहते हो, फिर हमसे पूछा कि आप क्या चाहते हो तो फिर हम दोनों ने अपने अपने बारे में बताया। फिर उन्होंने लिखवाया बकायदा वहाँ पे कि मतलब क्या चाहते हैं और फिर हमसे ये भी बुलवाया गया कि जैसे उसके पापा की, मेरी तरफ़ से उनके पापा को बहुत सारी शिकायत थे और मुझे भी उनसे काफ़ी ज़्यादा शिकायत था तो फिर सारे बातें दोनों पक्ष के सुनने के बाद में उन्होंने अच्छी तरह दोनों को समझाया और उसके बाद में फाइनली उसके पापा से पूछा गया कि आप क्या चाहते हो? तो उनके पापा फिर बोला कि मैं मतलब घर जाना चाहता हूँ, यानी कि मेरे पास आना चाहते हैं। तो फाइनली वो वापस घर लौट के आ गए हैं और आज के बाद बोला है जो भी मतलब खर्चा पानी या कुछ भी मतलब वो हो तो वो देंगे। तो जी देखिए, कोशिश तो मैं भी ये चाहती थी मतलब मैं भी ये कोशिश कर रही थी कि वो घर पे ही आ जाए, क्योंकि बच्चे छोटे हैं, छोटे हो या फिर बड़े रिश्ता तो रिश्ता होती है और इस तरह अगर छोड़ के जाते हैं तो पूरा परिवार बिखर जाते हैं। तो फाइनली वो मतलब घर लौट कर आए हैं। आप देखते हैं उनका मतलब उनकी व्यवहार में मतलब क्या चेंज आते हैं और वो कब तक उस बात का पालन करते हैं जो वहाँ पे लिख कर मतलब वो एग्रीमेंट होती है, कब तक उस एग्रीमेंट का पालन करें। और उन्होंने बहुत ही अच्छी तरह से समझा दिया दोनों को, बहुत ही हेल्पफुल है। मुझे लगा नहीं था कि इतना मतलब मदद होगा, लेकिन फाइनली हो गया। तो दोस्तों देखते हैं मेरी आगे की लाइफ कैसी रहती है। आ, लेकिन वो कहते हैं ना, एक बार अगर घड़ा भी टूट जाती है तो दरारें पड़ जाती है, तो हमारे बीच में दरारें तो पड़ चुकी हैं। अब देखते हैं कब तक भरती है और दोबारा से इनके पापा ऐसा गलती करते हैं क्या। मेरा मन तो ऑलरेडी टूटा हुआ है, पता नहीं कब तक संभाल पाऊँगी या फिर पहले जैसा रिश्ता होगा या नहीं, लेकिन कोशिश तो हर कोई करते हैं और रिश्तों को मौका हर कोई देता है, तो मैं भी एक मौका और दे रही हूँ। तो दोस्तों उसके बाद में मैं आ गई थी यहाँ पे किचन में, तो सोचा सारे दिन बच्चों ने कुछ खाया नहीं, मम्मी खिला नहीं पाती है, तो यहाँ पे बना रही हूँ थोड़ा मतलब हेल्दी और उसके साथ ही थोड़ा टेस्टी भी बनाना है। तो दो बच्चों को लिए है, तो मैंने थोड़ा सा यानी पाव भर जितना आटा ले लिया है और आधी चम्मच जितना अजवाइन डाल दिया है। सर्दियों में अजवाइन शरीर को गर्म रखता है, तो इसलिए अजवाइन थोड़ा ज़्यादा ही डाला है। वैसे गर्मी का सीज़न है तो चुटकी भर डालती हूँ, नहीं तो शरीर को अगर गर्मी करेगी गर्मियों में तो बहुत तकलीफ़ होती है। और स्वाद अनुसार नमक। मैं यहाँ पे बनाने वाली हूँ पूरी। तो पूरी तो हम नॉर्मली बनाते हैं, लेकिन इसमें मैं थोड़ा सा पालक का इस्तेमाल करूँगी। तो आप सबको पता होगा पालक में आयरन की मात्रा भरपूर मात्रा में पाई जाती है, तो इसलिए पालक तो खानी चाहिए।
और बच्चे अगर वैसे सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते हो तो किसी भी तरह से खिलाने की कोशिश ज़रूर करें, जो कि बच्चों के हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। बच्चे हो या फिर बड़े, सभी की हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद होती है। तो यहाँ पे मैंने पालक का प्यूरी बना लिया है तो उसे डाल रही हूँ। और पालक भी मैंने 200 ग्राम लिया था तो इसमें जितना चाहिए उतना ही ले लूँगी। और आटे में मैंने चुटकी भर हल्दी पाउडर डाला था तो आपको पता होगा हल्दी जो है हल एंटीबायोटिक होती है तो हमारी जो है हेल्थ के लिए हल्दी भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पे मैं थोड़ी थोड़ी मात्रा में पालक डाल रही हूँ और आटा को लगा रही हूँ। क्या पता आटा मतलब गीला हो जाए ज़्यादा तो इस वजह से। तो आप देख सकते हैं आटा लगाकर बिल्कुल तैयार कर लिया है, लेकिन आटा क्या है थोड़ा सा टाइट लग गया था तो इसलिए थोड़ा सा ऑयल डाल दिया एक चम्मच यानी एक छोटे चम्मच। तो इससे क्या है हमारा जो आटा है वो सॉफ्ट हो जाएगी और इस आटे को है ना पंद्रह मिनट के लिए ढककर रख दूँगी तो आटा फूल भी जाएगी, इसके साथ ही सॉफ्ट भी हो जाएगी। और यहाँ पे मैंने दो आलू को इस तरह बड़े टुकड़ों में काट लिया था ताकि बच्चों के हाथ में आ जाए। और ये नए आलू है तो नए आलू की सब्ज़ी जो है उसका टेस्ट अलग ही आती है। तो फ़िलहाल तो सभी नए आलू ही यूज़ करते हैं क्योंकि जो पुराने आलू है, नए सब्ज़ी और नए आलू वगैरह ही पसंद करते हैं। पुरानी सब्ज़ी खाना कोई फ़िलहाल तो मतलब सर्दी के सीज़न में उतना पसंद नहीं करते। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे पंद्रह मिनट बाद में हमारा आटा जो है वो भी अच्छे से सेट हो चुके हैं, काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है, यानी जितना हमें चाहिए था। तो यहाँ पे मैं लोई तोड़ ली हूँ जितने बड़ी साइज़ का चाहिए, यानी एक छोटी रोटी से थोड़ा कम। खाना तो हम हर रोज़ खाते हैं, लेकिन उसको थोड़ा सा हेल्दी बनाने की अगर कोशिश करें ना तो बच्चों की हेल्थ के लिए काफ़ी फ़ायदा होता है। तो वैसे तो मैं नॉर्मली जो है ना क्या कहते हैं गेहूँ के आटे की जो चून चून बोलते हैं, क्या बोलते हैं, उसी से मतलब रोटी बेलती हूँ। लेकिन आज है ना आ, वो थोड़ा सा ऑयल लगा ली, देखती हूँ ऑयल से मतलब कैसा रहता है एक्सपीरियंस मेरा, क्योंकि मैं ऑयल का इस्तेमाल पूरी बेलने में या पराठा बेलने में बहुत कम ही करती हूँ। तो मैंने इतना बड़ा बेल लिया और उसे इस तरह से कट कर लिया ग्लास से और देख पा रहे हैं ये बढ़िया मतलब गोल बन गई है। आपको पता है इस तरह बड़ा बनाकर इस तरह कट करने से ना आ, मतलब जल्दी हो जाती है, तीन चार एक बार में कट जाती है। तो इस वजह से मैं हमेशा ऐसे काटना पसंद करती हूँ। और यहाँ पे कढ़ाई ले लिया, उसमें आधे चम्मच घी और आधे चम्मच तेल डाल लिया है। वैसे चाहे आप तेल डालो या फिर घी या फिर दोनों मिक्स करके, घी डालने से उसका टेस्ट थोड़ा बढ़िया आता है, बाकी दोनों में से आप किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे डालूँगी मतलब लाल मिर्च, और मैं ये कम तीखे वाली लाल मिर्च है तो इसमें इतना ज़्यादा तीखा नहीं होता, तो इसे डाल दिए, इससे फ्लेवर अच्छा आता है और इसकी जो एक सौंधी सौंधी खुशबू है ना मुझे बहुत ही पसंद आता है। और कम तीखा होने की वजह से ना बच्चे भी अच्छे से खा लेते हैं। तो यहाँ पे उसके साथ ही डाला मैंने आधे चम्मच जीरा, चार पाँच करी पत्ता, और जैसे जीरा चटकना बंद हो जाएगा, जीरे को हमेशा है ना अच्छी तरह चटका लेना ही सही रहता है क्योंकि उसमें फ्लेवर भी अच्छा आता है और साथ ही उसका टेस्ट जो है जीरे का वो अलग ही आता है। तो आप देख सकते हैं कुछ ही सेकंडों में है ना मसाला फ्राई हो चुका था, उसके बाद में डाला हींग, नहीं तो अगर पहले डालेंगे ना तो हींग जल जाती है। तो अब हींग भी जो है हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका था और आलू को आपको पता है मैंने पानी में काट कर डाल रखी थी तो उसे डाल दिया है। अब गैस को है ना मीडियम टू लो कर रखी हूँ और इसे दो मिनट तक फ्राई कर लूँगी। आलू को काटने के बाद है ना हमेशा आप पानी में डाल कर रखा करें, चाहे आप उस आलू को आधे घंटे बाद में बनाएं या फिर दो घंटे बाद में, तो वो काला नहीं पड़ेगा। और अगर आप बिना पानी डालकर रखेंगे ना तो वो हाथों हाथ काला पड़ जाता है। तो आलू को पानी में डालकर रखने से यही फ़ायदा होती है। उसके साथ ही स्वाद अनुसार नमक डाल दिया और एक चौथा चम्मच हल्दी, जिससे कलर भी आ जाएगा, इसके साथ ही टेस्ट भी आ जाएगा नमक से। तो अब सब्जी को कवर करके चार मिनट के लिए धीमे गैस पर ढक दूंगी। इससे आलू चार मिनट में अच्छे से पक जाएंगे। अब वैसे भी नए आलू है तो पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। इसी के साथ दूसरे चूल्हे में मैंने यहाँ पे तेल गरम होने के लिए रख दिया था। तो पूरी वगैरह तलने के लिए मैं यहाँ पे जो मूंगफली वगैरह का तेल आता है ना उसी का इस्तेमाल करती हूँ ज़्यादातर। तो देखिए तेल को ना बहुत ही अच्छी तरह गर्म कर लिया है, तो इसकी वजह से ना पूरी को मतलब डालने के बाद में देखिए कितना अच्छी तरीके से फूल रही है। हिलाने की भी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बस इसको एक बार पलट दो और पूरी जो है अपने आप बनते जाएगी अगर अच्छे से तेल गर्म होगा तो। बस पूरी को फुलाने का यही ट्रिक होती है। लेकिन कई लोग मीठा सोडा वगैरह भी यूज़ करते हैं कि है ना उससे भी अच्छा फूलता है। लेकिन पूरी की जहाँ तक मुझे याद है पूरी बनाने में मैंने कभी ऐसा मतलब मीठा सोडा का इस्तेमाल नहीं किया है। बिना मीठा सोडा डाले ना पूरी बहुत ही अच्छे से फूल जाता है। अगर आप पूरी के तेल को अच्छी तरह गर्म कर लेंगे ना तो आपको पूरी फुलाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। आप देख पा रहे होंगे बहुत ही अच्छी तरह पूरी फूल रही है, जिसमें मैंने कुछ भी तेल की मतलब पूरी को दबाया भी नहीं और तेल के छींटे वगैरह कुछ ही नहीं दिया है। तो आप भी इस तरह से है ना फूली फूली पूरियाँ बना सकते हैं। अगर उसे अच्छी तरह से मतलब इस तरह तेल को गर्म करके डालेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। बस इसको दो बार पलट दीजिए और पूरी का कलर चेंज हो जाना, बस उतार लीजिए, पूरी तैयार है, वो भी फूली फूली। और इधर चार मिनट हो चुका था दूसरी गैस पर। तो देखिए हमारा आलू जो है ये भी मतलब हो चुका है। देखने से तो लग रहा है काफ़ी सॉफ्ट है, लेकिन फिर भी चेक करना तो एक बार बंद। वैसे पूरी के साथ ना गीली सब्जी भी अच्छी लगती है, लेकिन आज है ना सूखी सब्जी बना रही हूँ क्योंकि गीली सब्जी इच्छा ही नहीं हो रही थी और फिर बच्चे भी बोल रहे थे सूखी सब्जी खाना। बच्चे तो क्या सोनू थोड़ा सा मतलब हाथ से खा लेता है तो उसके लिए ही। और एक चौथा चम्मच मतलब वो डाल दिया धनिया पाउडर और एक चौथा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो बहुत ही कम तीखे का इस्तेमाल करूँगी, जहाँ जैसे मैंने आपको बताया कि बच्चे भी खाता है, मेरा सोनू भी एक दो पीस खा लेता है, तो इस वजह से मैं मसाला का भी कम इस्तेमाल करती हूँ, पाउडर मसाला का। तो थोड़ा थोड़ा मात्रा में डाला है। तो आप देख सकते हैं ये है मेरी गरम मसाला डाला सबसे लास्ट में। और इसके साथ ही हरा धनिया का सीज़न है तो वो तो डालना ही डालना है। तो बारीक काट कर हरा धनिया ले लिया है और ये थोड़ा ज़्यादा ही डालूँगी क्योंकि ये नुकसान तो करेगा नहीं और हरी सब्जी है तो शरीर के लिए फ़ायदेमंद ही होती है। तो देखिए मैंने हरी सब्जी भी डाल दिया है।
आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा मतलब पालक भी काट कर डाल सकते हैं तो वो भी अच्छा लगता है। तो इसे मिक्स कर दूँगी और इतना सारा मतलब एक मुट्ठी भर कर डाला है हरा धनिया तो देख सकते हैं जैसे मिक्स करते जा रही हूँ ना, ऐसा लग रहा है कि चुटकी भर डाला है। पर हमारी जो सब्ज़ी है ना, ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से तैयार हो चुकी है, इसमें और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर किसी को गीला खाना पसंद है ना तो इसमें है ना एक कप पानी और अगर कम पानी पसंद करते हैं तो आधी कप पानी और इसके साथ ही है ना, चाहे तो छाछ भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर छाछ डालें ना तो गैस को ऑफ़ कर दे पूरी तरह से और कढ़ाई हल्का सा गर्म रहे ना तो उस टाइम छाछ डालें, नहीं तो गर्म कढ़ाई में अगर छाछ डालेंगे ना तो फट सकती है या फिर दही डाल दें। दो और देख सकते हैं सब्ज़ी का कलर और जैसे मैं बना रही हूँ ना, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो इस रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है पूरी के साथ में इस तरह हरा धनिया ज़्यादा डालकर सब्ज़ी। तो सब्ज़ी तो हो गई है तैयार तो चलिए इसे साइड में रख देते हैं और बाकी का जो पूरी है वो भी मैंने इधर तल लिया था। तो चलिए परोस लेते हैं गर्मा गर्म पूरियाँ, वो भी पालक की, आयरन और प्रोटीन से भरपूर, उसके साथ ही आलू की सब्ज़ी। तो जी गर्मा गर्म पूरी है, सर्दियों में अगर खाने को मिल जाए ना तो मतलब मज़ा ही आ जाता है। और उसके साथ ही आलू के सूखी सब्ज़ी और जो भी हेल्दी और टेस्टी खाना तो कोई दिक्कत नहीं जी, हमारा तो खाना यहाँ पे तैयार है। आप भी इस खाने को एंजॉय कीजिए और ट्राई एक बार अगर करें तो कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें कि आपको हमारी ये आलू की सब्ज़ी और पालक पूरी कैसे लगी। तो दोस्तों चलिए हम यहाँ पे डिनर कर लेते हैं और आज की वीडियो को यही एंड करते हैं। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।